Welcome back दोस्तों, takuliautotalks की एक और नई वीडियो में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों फ्रॉन्क्स का आज बेस वेरिएंट सिग्मा कंपेयर कर रहे हैं हम। मारुति की ही जो है यहाँ पे बलेनो के सिग्मा सबसे बेस से दोनों को आज कंपेयर करते हैं। फ्रेम में ज़रा साइड बाय साइड खड़ी हैं, लेकिन मेन फोकस आप कंपैरिजन पे करना, दोनों ही जो है क्या प्राइस पे आती हैं, कितना डिफरेंस दोनों का अगर बेस अगर आप कंसिडर करते हैं फ्रॉन्क्स का या फिर बलेनो का, तो कितना जो है कौन सा सस्ता मिलता है, किसमें फीचर्स ज़्यादा मिलेंगे, ये सारा कुछ आपको जो है पता लग जाएगा। स्प्लेंडर सिल्वर कलर में जो है यहाँ पे फ्रॉन्क्स का बेस वेरिएंट है, साथ ही साथ जो है यहाँ पर बलेनो का जो है यहाँ पे sigma pearl Arctic white colour में यहाँ पे खड़ा है। तो फटाफट से बात करते हैं। सबसे पहले चाबियाँ, चाबियाँ दोनों में ही ऐसी दो सेंटर रिमोट लॉकिंग मिल जाती हैं। इस तरीके से लॉक अनलॉक करते हैं तो ये बलेनो की चाबी है, ये लॉक अनलॉक पे भी साउंड नहीं करती है। अगर फ्रॉन्क्स की चाबी की बात करता हूँ तो फ्रॉन्क्स की जो चाबी है ये भी दो सेंटर रिमोट लॉकिंग, ये भी जो है लॉक अनलॉक पे कोई साउंड नहीं करेगी। अब चाबियाँ ऐसी मिल जाती हैं। प्राइसिंग, प्राइसिंग की बात करता हूँ, एक्स शोरूम पे ये सात लाख छियालीस हज़ार पाँच सौ एक्स शोरूम पे स्टार्ट होती है फ्रॉन्क्स, एक्स शोरूम की बात कर रहा हूँ। और ये जो है ये स्टार्ट हो जाती है छः लाख इकसठ हज़ार रुपये की एक्स शोरूम पे। तो लगभग लगभग जो है यहाँ पर जो डिफरेंस है दोनों में निकल के आता है पिचासी हज़ार रुपये का डिफरेंस निकल के आएगा। तो पिचासी हज़ार रुपये किस पे ज़्यादा खर्च करने चाहिए, फ्रॉन्क्स पे ज़्यादा या कम इस पे बचा लेने चाहिए? फटाफट से जो है यहाँ पे बात करते हैं। तो प्राइसिंग का पता लग गया, पिचासी हज़ार रुपये फ्रॉन्क्स थोड़ी सी महंगी रहेगी कंपेयर टू बलेनो के। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले डायमेंशन, डायमेंशन दोनों की लगभग जो है आपको सेम टू सेम देखने को मिलेंगी। Three nine nine five M की इसकी लेंथ है, three nine nine zero M इसकी लेंथ है, मतलब लगभग पाँच एम एम का डिफरेंस है। लेंथ में ज़्यादा इतना कोई डिफरेंस नहीं है। विड्थ की बात करते हैं तो बलेनो की जो है विड्थ सत्रह सौ पैंतालीस एम एम की है चौड़ाई, जिससे कि इंटीरियर में आपको स्पेस पता लगता है। और वहीं अगर आप जो है फ्रॉन्क्स की चौड़ाई की बात करते हैं तो इसकी विड्थ सत्रह सौ पैंसठ एम एम की है, तो लगभग वही दो सेंटीमीटर का जो है डिफरेंस है, इतना ज़्यादा कुछ है नहीं। फिर अगर आप हाइट की बात करते हैं ना तो हाइट निकल के आती है फ्रॉन्क्स में थोड़ी ज़्यादा, पंद्रह सौ पचास एम एम की इसकी हाइट है, बलेनो की हाइट जो है पंद्रह सौ एम एम की है। तो लगभग आपका पचास एम एम का मतलब पाँच सेंटीमीटर का हेडरूम में डिफरेंस देखने को मिलेगा अगर आप जो है फ्रॉन्क्स में बैठते हैं या फिर बलेनो में। थोड़ी हाइट ज़्यादा है तब तो फ्रॉन्क्स में आपको हेडरूम अच्छा मिल जाएगा। बाकी फिर ग्राउंड क्लियरेंस की बात आती है, ग्राउंड क्लियरेंस में फ्रॉन्क्स का ज़्यादा रहेगा, वन नाइन्टी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस इसका है, इसका वन सेवेंटी एम एम का है। और साथ ही साथ जो है यहाँ पर व्हील बेस दोनों का सेम टू सेम है, पच्चीस सौ बीस एम एम का दोनों का सेम टू सेम रहने वाला है। तो ये कुछ डायमेंशन की बातें थी। डायमेंशन में जो लीड करती है ग्राउंड क्लियरेंस में थोड़ा ज़्यादा और हाइट में ज़्यादा लीड करेगी जो है फ्रॉन्क्स। जैसा कि आप इसका फ्रंट आप ये देखेंगे बोनट, ये पोर्शन ये भी थोड़ा सा आपका जो है हाइट पे ज़्यादा लगता है कंपेयर टू बलेनो के, बलेनो का थोड़ा सा नीचे है। तो ये आपको डायमेंशन का कंपैरिजन पता लग गया होगा। अब ज़रा फ्रंट लुक की बात करते हैं। फ्रंट लुक देखेंगे, दोनों की ग्रिल अलग अलग सी दे रखी है। इसमें ग्रैंड विटारा वाली टाइप की ग्रिल है, यहाँ पे क्रोम का वर्क थोड़ा सा मिलेगा, बीच में सुजुकी का लोगो।
इसकी जो है यहाँ पर आपकी जो है यहाँ पे डी आपकी डी आर एल इसमें नहीं मिलती, यहाँ पर जो है इंडिकेटर रहेंगे, ये पार्किंग लैंप रहेगी यहाँ पर ऊपर दे रखी है। ऊपर ये डी आर एल का डेल्टा में आपकी ये पूरी डी आर एल में कन्वर्ट हो जाती है, यही एल ई डी का जो है इंडिकेटर का काम करेगी। लेकिन बलेनो में ग्रिल कुछ यहाँ पे रहती है, कहीं क्रोम का वर्क नहीं मिलेगा यहाँ पर आपको। जो है प्रोजेक्टर आपको यहाँ पे आपके हेडलैम्प्स रहते हैं, हेलोजन में यहाँ पर इंडिकेटर दिया गया है। तो हेडलैम्प्स तो दोनों में ही आपके जो है प्रोजेक्टर में मिलेंगे, यहाँ पर देख रहे हैं इसमें भी प्रोजेक्टर में ही दिया गया है, तो ऐसा कुछ रहेगा। लेकिन फ्रॉन्क्स में देख रहे होंगे आप, आपको कहीं फॉग लैम्प्स लगाने का मतलब सिस्टम नहीं दिया गया। फॉग लैम्प्स तो दोनों में ही नहीं आती बेस में, लेकिन कहीं यहाँ पर भी नहीं मिल रही, लेकिन इसमें आप लगवा सकते हैं फॉग लैम्प्स, ऐसा नहीं है नहीं लगवा पाएंगे, लेकिन फ्रॉन्क्स में नहीं आती फॉग लैम्प्स, टॉप में भी नहीं आती हैं। फ्रंट में स्किड प्लेट यहाँ पर दे दी जाती है इस तरीके से, जो कि यहाँ बलेनो में नहीं मिलती है। अब साइड प्रोफाइल की और बात करें, दोनों में ही फेंडर पे इंडिकेटर मिलता है, साइड टर्न इंडिकेटर, जो कि आप देखेंगे ये यहाँ पे दिया गया है। ओ आर बी एम्स दोनों में ही मैट में है, डोर हैंडल भी मैट में ही है, हाथ से ही एडजस्ट, हाथ से ही फोल्ड करने हैं इस तरीके से। इसमें भी आपको दिखाऊं, इसमें भी ऐसी एडजस्टमेंट, इसमें भी आपको ऐसी एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ रहता है। फ्रॉन्क्स में आ जाती है यहाँ पे रूफ रेल्स, रूफ रेल्स यहाँ मिलेंगी, साथ ही साथ शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, जो कि ये चीज़ बलेनो में आपको मिसिंग है। बलेनो में आपको जो है रूफ रेल्स नहीं मिलेंगी, वायर एंटीना दिया जाता है कुछ इस तरीके से। तो ये चीज़ होगी। अब आप टायर प्रोफाइल की बात करते हैं तो यहाँ आपको जो है ये व्हील कैप है ना, ये आपको एसेसरीज में नहीं खरीदने फ्रॉन्क्स के बेस मॉडल के लिए, ये आपको मिलेंगे मिलेंगे। टायर प्रोफाइल 195 टी आर 16 की मिलेगी आपको। गुडियर का टायर यहाँ पे दिया जाता है, फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम यहीं रहेंगी। लेकिन बलेनो में सिल्वर स्टील मिलता है, इसके लिए व्हील कैप खरीदने पड़ेंगे। एक सौ पिचासी पैंसठ आर पंद्रह प्रोफाइल यहाँ पे है, 15 इंच के टायर प्रोफाइल है, यहाँ पे अपोलो का टायर मिलेगा। तो ये चीज़ पता लग गई। बाकी जो है 37 लीटर की दोनों की ही पेट्रोल टैंक की कैपेसिटी है। पीछे आते हैं तो रियर टेल लैम्प्स बलेनो के डिज़ाइन आपको कुछ ऐसे डिज़ाइन के मिलेंगे। रियर आपके जो है पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, डिफॉगर मिल जाता है, हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प ये तो आपको मिलेगी मिलेगी। बूट ओपन करते हैं तो बूट स्पेस बलेनो में आपको 318 लीटर का मिलेगा। थोड़ी सी डेप्थ अच्छी खासी है। स्पेयर व्हील यहाँ पर रहता ही रहता है, वही 15 इंच का। कोई भी आपको जो है पार्शियल ट्रे नहीं मिलेगी, ना ही आपको जो है अंदर लैंप मिलने वाली है। वहीं आप फ्रॉन्क्स की जो है बूट स्पेस की बात करते हैं, इसमें भी आपकी जो है 37 लीटर की पेट्रोल टैंक की कैपेसिटी मिलेगी, लेकिन इसके जो है रियर टेल लैंप्स बड़े ही प्यारी लगते हैं। यहाँ से आप देखें एकदम कोई फॉरेन टाइप की गाड़ी है वैसे जो है यहाँ पे टेल लैंप्स डिज़ाइन करे गए हैं, एलईडी में रहते हैं, काफ़ी प्यारे लगेंगे। रियर स्किड प्लेट भी दे रखी है, रियर में आपको जो है रिवर्स पार्किंग सेंसर, डिफॉगर तो इसमें आता ही आता है। रियर प्रोफाइल कुछ ऐसी देखने को मिलेगी फ्रॉन्क्स की अगर आप देखते हैं।
इसमें जो बूट स्पेस है वो आपको जो है देखने को मिलेगा। यहाँ जो है बूट स्पेस आपको 308 लीटर का मिलता है। थोड़ा सा जो है कम है उसके कंपैरिजन में, लेकिन देखने में वैसे लगता नहीं है कि बूट स्पेस थोड़ा कम होगा यहाँ पर। और बाकी यहाँ भी बूट लैम्प नहीं आती है, पार्शल ट्रे भी नहीं आता है इसमें। इसमें आपको 16 इंच का जो है स्पेयर व्हील मिलता है, क्योंकि टायर ही इसके जो है 16 इंच के हैं। तो अब मेरे ख्याल से पता लग गया होगा आपको बाहर बाहर का जो भी डिटेल कंपैरिजन है, ये सारा कुछ जो है मैंने जो आपको बताया। अब ज़रा फ्रॉन्क्स के इंटीरियर में चलते हैं, फिर बलेनो के इंटीरियर में जाके बात करेंगे कि क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं। चाबी कुछ जैसा कि मैंने बताया ऐसी रहती है फ्रॉन्क्स की। तो जैसी आप आएंगे इंडिकेटर अगर आपको हम यहाँ दिखाऊँ ना, यहाँ भी इस तरीके से पूरे काफ़ी शानदार से एलईडी में टाइप के आपको देखने को मिलेंगे। और बाकी जैसी आप इंटीरियर में यहाँ एंटर होते हैं तो यहाँ आपको जो है इंटीरियर का कलर वो जैसा ग्रैंड विटारा में देखा था आपको मैरून टाइप का, वैसे कुछ देखने को मिलेगा। इंटीरियर इसका ना पूरा ब्लैक, पूरा डार्क में नहीं है तो अच्छा लगता है। चारों पावर विंडो इसमें रहेंगी रहेंगी कुछ इस तरीके से, one touch up and down anti pinch वाली इस, इसमें रहती रहती है कुछ ऐसी जो है चारों पावर विंडो रहेंगी। और बाकी ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी कि ये डार्क में नहीं दे रखी है, मतलब थोड़ा अलग कलर है। सीटों का भी आपका जो है फैब्रिक में ही रहेंगी सीटें, हाइट एडजस्टेबल सीट आपको नहीं मिलती है ड्राइवर वाली आपकी जो है बेस में। बाकी E S P, hill assist, idle start stop, headlight की भी जो है बीम यहाँ से एडजस्ट करने का सिस्टम दे ही दिया जाता है। डैशबोर्ड अगर आप देखते हैं तो ऐसा कुछ जो है आपका डैशबोर्ड रहता है। एसी पूरा ऑटोमेटिक ये तो मिलेगा ही मिलेगा आपका। तो यहाँ देखते हैं इंटीरियर फ्रॉन्क्स का, तो सबसे पहले स्टीयरिंग वही ऐसा ही बलेनो में मिलेगा, ऐसा आपका जो है यहाँ पर लोगो सुजुकी का, सिर्फ टिल्ट एडजस्टमेंट है इसमें। और मीटर कंसोल आप देख रहे हैं यहाँ पर वही निगेटिव डिस्प्ले बीच में एमआईडी में आपका यहाँ पे आपका फ्यूल का टेम्परेचर का आपका जो है आरपीएम और स्पीडो ये एनालॉग में ही दिया गया है नॉर्मली। और डैशबोर्ड पूरा व्यू आप अगर आप देखें तो ऐसा देखने को मिल जाता है। थ्री टोन मतलब फोर टोन आप कलर कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी ये ग्रे ग्लॉस में दिया गया है, यहाँ पे थोड़ा सा अलग ब्राउन सा, यहाँ पे मैरून सा, यहाँ पे ब्लैक सा, तो फोर टोन कलर में पूरा डैशबोर्ड है। इंटीरियर आपका जो है डे नाइट आईआरवीएम ऐसे आप जो है एडजस्ट कर सकते हैं। ऊपर आपका सनवाइज़र नॉर्मल सा रहेगा, यहाँ पर भी आपका नॉर्मल सा सनवाइज़र देखने को आपको मिल जाता है। और बाकी ऑटोमेटिक एसी दे दिया है जो कि आपको यहाँ पर मिलेगा, बारह वोल्ट का सॉकेट, यहाँ पे कप होल्डर, फाइव स्पीड का मैनुअल में ही ट्रांसमिशन में ही आती है जो है फ्रॉन्क्स। और रियर में आपका जो है यहाँ पे बीच में जो है हैंड ब्रेक नॉर्मल ऐसी रहेगा। एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको जो है फ्रंट में तो मिलते ही मिलते हैं। रियर में चलते हैं अभी फटाफट से, रियर की बात करते हैं, फिर बलेनो के चलेंगे इंटीरियर में, उसमें क्या डिफरेंस है वो चेक कर लेते हैं। तो यहाँ अगर आप आते हैं, यहाँ आपको जो है पावर विंडो है ही चारों, एडजस्टेबल हेडरेस्ट तीनों रो में है, और आप ती, आपको तीनों ही जो है सीट बेल्ट्स आपको इस तरीके से आपको थ्री पॉइंट वाली मिल रही हैं। बाकी रियर में एक बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाएगा, रियर एसी वेंट नहीं आता है। और इंटीरियर में स्पेस वही बलेनो के आसपास ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे व्हील बेस जो है ना मेन बलेनो वाला ही है। अब यहाँ अगर हम चलते हैं बलेनो के इंटीरियर में, तो बलेनो की चाबी जैसा कि मैंने बताया ऐसी मिलती है, सेंटर रिमोट लॉकिंग वाली।
आपको मिली जाएगी। यहाँ आते हैं तो यहाँ देखिए इंटीरियर का कलर कुछ ऐसा है, लाइट डार्क नेवी ब्लू में कहेंगे आपका कुछ ऐसे जो है डार्क उसमें। चारों पावर विंडो तो इसमें भी रहती हैं, एंटी पिंच वाली। ऑलमोस्ट फीचर्स वही फ्रॉन्क्स वाले ही हैं, ज़्यादातर आपको वैसे ही मिलेंगे। और बाकी सीट इसमें सिंगल टोन कलर में ही है, फैब्रिक में ही रहेगी। और हाइट एडजस्टेबल इसमें भी नहीं दिया गया है ड्राइवर वाला। और E S P hill assist, idle start stop, headlight की बीम यहाँ से एडजस्ट आप आराम से कर लेंगे। और साथ ही साथ स्टीयरिंग कुछ ऐसा आपका फ्लैट बॉटम रहता है, ऑटोमेटिक एसी इसमें भी है, उसमें भी था। और यहाँ पर steering same to same tilt adjustment के साथ में मिल रहा है। बाकी यहाँ जो है आपका मीटर मीटर कंसोल देखिए वही सेम टू सेम, एकदम सेम टू सेम है यहाँ पर। लेकिन यहाँ पे टेम्परेचर का आपका फ्यूल लेवल यहाँ बताता है, आपका स्पीडोमीटर, आपका आरपीओ ये एनालॉग में ही दिया गया है। और यहाँ डैशबोर्ड थ्री टोन लेयर में है, ग्लॉस फिनिश वहाँ भी थी, यहाँ भी है, लेकिन यहाँ ब्लू डार्क आ चुका है और यहाँ इस तरीके से ब्लैक आ चुका है। डे नाइट I R वहाँ भी था, यहाँ भी था। सनवाइज़र नॉर्मली यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। और बारह बोल्ट का सॉकेट यहाँ पर ही है। और आपका जो है कप होल्डर्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। फाइव स्पीड के मैनुअल में ही आता है, बेस दोनों में ही। और यहाँ पे हैंड ब्रेक है। अब क्या है, एक और चीज़ देखिए, ये तीनों रो में आप जो है पीछे की जो है तीनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट अब आ चुके हैं बलेनो में, बेस से ये अपडेट आ चुका है। और यहाँ भी आपको तीनों थ्री पॉइंट सीट बेल्ट मिल रही हैं। तो ये फीचर्स आपका जो है बलेनो में अब जो है बेस से एड ऑन हो चुका है, जो कि पहले जो है नहीं था। तो फ्रॉन्क्स जैसा ही अब मतलब ऑलमोस्ट पूरी फ्रॉन्क्स वाली ही हो चुकी है। अभी इंजन सेक्शन की भी बात कर ही लेंगे हम। फ्रंट का बोनट खोल देता हूँ, पीछे से देख लीजिए, दोनों में है स्पेस एक तरीके से सेम टू सेम है। लेकिन हेडरूम जो हेडरूम है ना वो जो है आपका अच्छा पीछे की सीटों में अगर अभी बैठ के बताऊंगा मैं कैसा मिलता है। तो यहाँ पीछे देखिए एक बारह वोल्ट का सॉकेट, रियर एसी वेंट तो इसमें भी नहीं है। अब इसके बाद अगर मैं जो है हेडरूम चेक करता हूँ बलेनो में पीछे वाली सीटों में, आगे वाली में भी करूँगा कंफर्टेबली ऐसे मैं जो है बैठूंगा। सीट ये मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट है आगे वाली। और यहाँ अगर आप देखें नी स्पेस कुछ इतना ठीक ठाक है, व्हील बेस दो को दोनों का सेम टू सेम है, जहाँ डिफरेंस है वहाँ चेक करते हैं। तो हेडरूम में डिफरेंस है, तो हेडरूम में लगभग देखिए एकदम स्ट्रेट बैठा हूँ, सर झुका नहीं बिल्कुल भी। तो यही लगभग जो है दो उंगलियों के आसपास गैप है, मतलब थोड़ा सा ही गैप है, कुछ इतना गैप देखने को मिलेगा। अब जैसे ही जो है फ्रंट वाली सीटों में बैठते हैं, फिर इसके बाद फ्रॉन्क्स में बैठ के देखेंगे हम फ्रॉन्क्स में कितना स्पेस है। तो यहाँ अगर आप बैठे हैं फ्रंट की सीटों में तो लगभग इतना कुछ स्पेस बचेगा। यहाँ लगभग अगर सीट अगर स्ट्रेट रखता हूँ हेड तो एक हाथ का पूरा गैप मिल जाता है। तो आगे वाली सीटों में एक हाथ का गैप, पीछे वाली सीटों में लगभग जो है दो उंगलियों का गैप है, अगर फाइव सेवन हाइट रहती है आपकी। अभी इंजन की भी बात करेंगे, इंजन वे फ्रंट का बोनट खोल देता हूँ। अब यहाँ अगर बैठते हैं यहाँ की भी सीटें फ्रंट वाली मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट हैं। जैसा कि बताया wheel base same to same है तो उतना कुछ डिफरेंस नहीं है। जहाँ डिफरेंस देखने को मिलेगा वहाँ चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ भी स्ट्रेट बैठा हूँ, लेकिन यहाँ डिफरेंस उतना ही आ रहा है, लगभग दो उंगलियों का। तो इतना ही स्पेस आपको मतलब सिर्फ ऑन ऑन फिगर में ही जो है पाँच सेंटीमीटर का डिफरेंस है हेड में, लेकिन इतना कुछ जो है डिफरेंस नहीं देखने को मिल रहा है। अभी जस्ट फ्रंट में बैठते हैं, जो है फ्रंट में बैठते हो तो फ्रंट में देखें ज़रा, तो यहाँ जो है आपको लगभग जो है हेडरूम चेक करें तो यहाँ भी कुछ डिफरेंस ज़्यादा है नहीं। देखो एक हाथ का जो है गैप यहाँ भी देखने को मिल रहा है। तो सिर्फ जो यहाँ पर हाइट का डिफरेंस है ना, वो सिर्फ जो है ऑन फिगर में ही दे रखा है। एक जो है पंद्रह सौ जो है पचास एम एम की इसकी हाइट है, पंद्रह सौ एम एम की इसकी हाइट है, लेकिन प्रैक्टिकली इतना कुछ जो है डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। तो ये कुछ जो है आपको पता लग गया होगा। अब अगर इंजन की बात करें तो बलेनो में जो इंजन है ना, वही आप जानते हैं 1.2 लीटर का के सीरीज डुअल जेट इंजन आता है, फोर सिलेंडर वाला पेट्रोल, जो कि 88 पीएस की पावर एक वन थर्टीन एक सौ तेरह न्यूटन मीटर टॉर्क के संग प्रोड्यूस करेगा। माइलेज प्रैक्टिकली मान के चलिए हाईवे पर आराम से 20 का आप निकाल लेंगे। ऊपर इंसुलेशन इसमें मिली जाती है, लेकिन बलेनो में आप जानते हैं ऊपर वाले वेरिएंट में टर्बो नहीं आता है। इंजन सेम टू सेम यही वाला जो है आपका फ्रॉन्क्स में भी है, बेस में 1.2 लीटर के सीरीज डुअल जेट फोर सिलेंडर वाला। पावर वही 88 पीएस की जो है 113 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ में आपको मिलेगी। माइलेज भी वही लगा लीजिए 20 का आप ले लेंगे, ऊपर इंसुलेशन दी गई है, लेकिन इसमें डेल्टा प्लस से आपको टर्बो मिलना स्टार्ट हो जाता है। तो जो लोग परफॉर्मेंस चाहते हैं तो वो ऑप्शन जो है आपको इसमें भी देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको मेरे ख्याल से पता लग गया होगा फ्रॉन्क्स बेस और जो है यहाँ पे बलेनो बेस के बारे में। सिर्फ डिज़ाइन का डिफरेंस है और ग्राउंड क्लियरेंस का फीचर सेम टू सेम है। फ्रंट का डिज़ाइन दोनों का अलग अलग रहता है, लेकिन फीचर एक सेम टू सेम है। ऑन फिगर में हाइट थोड़ी जो है बलेनो की कम रहती है, लेकिन प्रैक्टिकली देखा जाए तो कितना कुछ ज़्यादा डिफरेंस निकल के नहीं आता है, जैसा कि आपने अभी आप देखा। तो यही थी आज की वीडियो। अब मेरे ख्याल से अब आपको मैं अपना डिसीजन बताऊं तो पचासी हज़ार रुपये अच्छे खासी प्राइस है। पचासी हज़ार रुपये में इसमें बहुत अच्छा काम हो सकता है, एलॉय डल सकते हैं, इंफोटेनमेंट डल सकता है। तो मैं तो कहूँगा ये ले लीजिए, बाकी आप पे डिपेंड करता है, डिज़ाइन के लिए आप इसे दे सकते हैं पचासी हज़ार रुपये इसके लिए ज़्यादा। तो यही थी आज की वीडियो, थोड़ी सी भी Informative लगे ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में।